गुड मॉर्निंग मारू नाम डॉक्टर शेतल देश्मुख छे अने हूस ने हॉस्पिटल आने IVF सेंटर माँ गुड मॉर्निंग मारू नाम डॉक्टर शेतल छे अने हूस ने हॉस्पिटल आने IVF सेंटर माँ अब्स्टरटीशन अने गाइनेकलोजिस्त तरीके काम करू छू आजे आपड़े अहिया कोरोना वाइरस नी प्रेग्नेंसी पर थती असर अने प्रेग्नेंसी दर्मियान सोनोग्राफी नू महत्व आ बेवस्तु विशे चर्चा करवा माटे मड़ी रहया छिये आँ टॉपिक पर हूँ डीटेल मां तमने जणाओ ए पहला हूँ थोड़ू कोरोना वाइरस ना पैंडेमिक विशे तमने माहिती आपवा मांगो छू कोरोना वाइरस ना पैंडेमिक जे थाऊ छे ए गलोबल महा पैंडेमिक कहवाई जेने के जेनी असर भारत पर ज नहीं पन दुनिया ना बधाज देशों पर थाई छे हवे आ कोरोना वाइरस ना इनफेक्शन थी बचवा अने एनू संक्रमन घटाडवा माटे आपडे सारा मासारी वस्तु करी शकिए तो ए चे कि आपडे गवर्मेंट ना जे गाइडलाइन्स छे एने फोलो करिए एने स्ट्रिक्ली फोलो करिए गवर्मेंट ना गाइडलाइन्स आपने बदाने खबर रज छे पन हुँ तमने फरी थी एक हिस कारण के बधाज प्रेगनेंट बहनों माटे पन एज गाइडलाइन्स एपलीकेबल थता होई छे एटले हुँ तमने ब्रीफ माँ एना गाइडलाइन्स समझावीस पहला माँ पहलू सोशल डिस्टनसिंग एटले के घरनी बाहर ना नी कड़ू सोशल डिस्टनसिंग ने फॉलो करावा माटे सरकारे लोकडाउन नी जाहरात करी छे आपड़ी फरज छे के आपड़े लोकडा वाशिंग जेने के हवाई एटले के साबू थी आपड़ा हाथ वारम वार धुवा कई-कई सिचुएशन मां आपड़े हाथ धुवा जो ये एपन हुँ तमने समझा वीज के जमता पहला जमिया पची कोई पन वस्तुने तमें टच करो कोई पन सर्फेस ने टच करो एना पच कोलो करी शको छो त्रीजी वस्तु छे अगर आपड़े 100% राएवी करवी जोई है के घरनी बाहर ना नी कड़िये पन मानों के आपड़ने कोई काराणों सोर घरनी बाहर नी कड़वानी जरूर पड़े इमरजनसी कंडिशन होई के असेंजल वस्तु नी जरूरी या तो त्यारे तो कंपलशरी मास्क पहरू जरूरी छे मास्क माटे तमें बाहार बजार मां मलेला मास्क पहरवानी जरूर ना थी तमें घरमा पन कोई पन कापड मां थी मास्क बनाई शको छो अने एनों उप्योग करी शको छो पन मास्क तमें जहरे पन बाहार निकडो त्यारे मास्क पहरू कंपल सरी छे चोथी वस्तु एछे के आपणे घर मा बेठा बेठा बधाच प्रेगनेंट बहनो एपण अने नॉर्मल मानसो एपण पोतानी इम्यूनीटी वधे एना माटे ना प्रयतनो करवा चोईए इम्यूनीटी वधे एना माटे ना उपायो आयुश मंत्रा लई द्वारा आपणने आफवामा आवेला ची अने एने आपणे फॉलो करी शकिये छी ए खुबज इजी अने घरे करी शकाई एवाज उपायो होई छे जेमके गरम पाणी पीऊ हरदर वाडु दूद पीऊ तमे घरमा बेसी ने योगा आने प्राणायाम करी शको छो योगा थी इम्यूनीटी वधे छे योगा करवा थी कि मेंतल हेल्थ पन एटलीज जरुरी छे जैटली फिजीकल हेल्थ घरमा बेसी ने आपणे गїडरी वश्तुए उवाछी आवा समई दर्मियान आपणे सउठी वधारे आपणा मेंटल हेल्थ पन पन फोकस करिये वधारे जरूरी छे करण के मेंटल हेल्थ अने इम्मुनेटी ने डाइरेक्ट कनेक्षन छे अने स्पेसिफिकली प्रेगनेंट बहनों माटे मारी सुचना छे के तमें घरमा बेसी ने योगा अने प्राणायामनी प्रेक्टिस करी शको छो नेगेटिव वीच के तमने कोई पन लेटेस्ट अपडेट जोईता होई कोरोना वाइरस रिगार्डिंग तो तमें आरोग्य सेतु एप जे गवर्मेंटे जाहर करेली एप छे एने डाउनलोड करी शको छो तमें डाउनलोड करो तमारा मीत्रों अने तमारा सगा सबंदियों ने पन एनी लेंग्वेज मां ये समझावे चे और तमें ये फॉलो करी शको छो हवे आज ना जे समय नी वाद कोरोना वाइरस ना पैंडेमिक नी वाद हवे आपड़े आपड़ा टोपिक पर आविये तो अमने खबर छे के आ एक एवी सिचुएशन छे के जारे स्पेसिफिकली प्रे तो एवा दर्दियों माटेज खास करीने स्ने होस्पिटल तरफ थी आविरिते फेस्बुक लाइफ पर आमें बधा डॉक्टरों तमने मार्क दर्शन अने तमारा प्रश्णों निवारण करी शकिए एना माटे नों अमारों आएक प्रयातन छे अने मने आशा छे के तमने प्रयातन थी फाइदों थाई प्रेगनेंसी हवे प्रेगनेंसी अने कोरोना वाइरस नुँ इन्फेक्शन आने रिलेटेड लोकों ने जे मेजर क्वेरीस अने क्वेस्चन्स छे एना वीशे नी हुँ चर्चा करीज पहली वस्तु लोकों ने ए लागे के प्रेगनेंसी पर कोरोना वाइरस नी असर केवी होई छे एवु तो नथी ने के प्रेगनेंसी होई एडले कोरोना वाइरस नुँ इन्फेक्शन थवाना चांसिस वधारे होई तो एनो जवाब छे ना प्रेगनेंसी ए एवी कोई से कोरोना वाइरोस में इन्फेक्शन लागवा ना एटले एवु प्रेगनेंसी ए कोई हाई रिस्क कंडीशन न थी पन छता पन प्रेगनेंसी दर्मियान कोई पन वूमन नी बॉडी मां घणा बदा चेंजिस आवता होई छे एटले एमने स्पेसिफिकली थोडु वधारे ध जरूरियात छे अने ध्यानमा एज तमें के तमारा गवर्मेंट ना गाइडलाइन्स ने स्ट्रिकली फॉलो करवा जोई है अने स्पेसिफिकली एवा प्रेगनेंट बहनों के जेमने कोई एक अंडरलाइंग कंडीशन छे जेमके हाट डिसीज छे फेफसानी कोई बीमारी के डाबिटीस चे प्रेगनेंसी साथ है तथा जे बहनों मोटी उमर ना छे स्पेसिफिकली जेमने आईवी एफ कराव्यू होई एवा फीमेल्स के जेमने मोटी उमरे प्रेगनेंसी रही होई एवा लोको थोड़ू हाई रिस्क मां आवे एटले एमने थोड़ी वधारे आ अने ध्यान राखवामा तमें एज जे में तमने पहला मेंचन करिया ए गवर्मेंट ना गाइडलाइन्स ए बद्धाज फॉलो करवानू बिल्कुल जरूरियात छे बीजो प्रश्न ए होई छे के बीजो प्रश्न अने जे खुबज जरूरी प्रश्न छे अने मुझुण प यो छे तो आ लोगडाउन नी सिचुएशन दर्मियान मारे मारी एंटी नेटल विजिट फॉलो अप मा जवानी जवु जोई है के ना जवु जोई है हवे आना माटे हूँ तमने सिंपल शब्दों मा समझाविस के जहरे जरूर ना होई एवी सिचुएशन मां 100% आपड़ अवोईड करवु जो ये बाहर नी करवु जरूर ना होई एवी सिचुएशन एटले के इमर्जनसी कंडिशन ना होई तो प्रेगनेंट बहनों ने हुँ त्रण ट्राइमेस्टर मां डिवाइड करीने ये ना वीशे समझाविस फॉस्ट ट्राइमेस्टर एटले के पहला पहला त्राण महिना नी प्रेगनेंसी एडले 12 वीक सोधी नी प्रेगनेंसी – फोस्ट्री मंस नी प्रेगनेंसी मां बेजीकली एक के बेवक्त सोनोग्रफी करवानी जरूरियात पड़ती होई छे, जे कंपलसरी पंड छे, फोस्ट सोनोग्राफी तेरे येडरे तमें प्रेग्नेंसी तमने डायागनोस थाई के तमने खबर पड़े के तमारो पीरेड मीस थाओ छे अने तमने प्रेग्नेंसी टेस्ट करो अने पॉजेटीव आवे त्यारे तमारे confirmation of pregnancy माटे एक सोनोग्राफी करावानी जरूरियाद थती होई छे ए सोनोग्राफी करावी लिधा पछी डॉक्टर ना गाइडलाइन डॉक्टरे तमने जे जनावी हो ए प्रमाणीनी मेडिसिन तम में चालू राखी शको छो अने at the end of third month एटले के 12 weeks ना अनते एक सेकेंड सोनोग्राफी आवती होई छे जने फर्स्ट ट्राइमेस्टर अनमोली स्केन कहवामा आवे छे एंटी स्केन पन जने कहवाई ए जरूरी सोनोग्राफी छे एटले जो तमे आ समय दर्मियान तमारो आ पीरेड आवी रहयो होई त तमे तमारा डॉक्टर ने कॉंटेक करो तमारा डॉक्टर तमने जनावे के तमे आ सोनोग्राफी करावी लो तो एमना सलाह प्रमाणे तमे आ सोनोग्राफी करावी शको छो अने पच्छी एना पच्छी तमे रूटीन तमारी जे मेडिसिन्स छे चालू राखी शको छो अन पीडमाइच गांट धा गृकाईच धेरा उया वालेबड़ और पाल्यािच-फीघी, खree देकल सहें, धर्माँएच में तुन स मैं मुट्णि किन ये टेविटी, वारी ंसीन workload है, प Materold 8 तुन स utilities सिचुएशन आवी शक्ये छे जेवी के तमने माइल्ड पेन थाओ पेट मां दुखाओ ब्लीडिंग थाओ के बीजी कोई पन जातनी तकलिफ हो तो आवी कंडीशन मां तमने जरूर डॉक्टर ने कॉंटेक करो अने डॉक्टर नी सलाह प्रमाणे तमने जो ए तमने पर आवी शको छो आद वाद थाई फर्स्ट ट्राइमेस्टर नी हवे आपड़े वाद करिये सेकेंड ट्राइमेस्टर प्रेगनेंसी एटले के चोथा महिना थी लईने तो साथमा महिना नी शरू आद सुधीनी प्रेगनेंसी एटले के 15 वीक्स ओनवर्ड टु 28 वीक्स कुधीनी प्रेगनेंसी धरम्यान आप्रेगनेंसी धरम्यान एक सोनोग्राफी आवती हो छे जयने पीरियड मा आवता होई तमारी प्रेगनेसी आ पीरियड मा आवती होई तो तमें तमारा डॉक्टर ने कॉंटेक करो तमारा डॉक्टर तमने जणा उसे के तमारे आत तारीखों मा सोनोग्राफी करावानी जरूर शे तो ये तमें सोनोग्राफी करावी लो अने ए सोनोग्रा अने तमने लागे के मने आत अकलीफ थाई रही छे के ब्लीडिंग थाई रही छे बालक फरी रही छे खबर नथी पड़ी रही के तमने कोई पंड डाउट छे तो एवी सिच्वेशन मा तमें 100% तमारा अपसेटीशन ने कॉंटेक करो अने तमें एमनी पासे थी जो जरूर ल इनानी शरूआत जारे थाइ त्यारे 32 वीक्स पर एक सोनोग्राफी करवानी झरूर याद पड़ती हो छे जरूर जे बालकनों विकास बराबर छेके नहीं छो वा माटेनी सोनोग्राफि छे चैने डौपलर सोनोग्राफि पण कहवाई ये सोनोग्राफि कंपल्सरी नथी पण करावव ही अगतैनी तो छे अना पशिय तम ने आगणि मेडिसन्स प्राइमेस्टर दर्मियान अथफा तो कोई पन प्राकार नी इमर्जनसी जनाए हुँ तमने वारमवार कहुछू के इमर्जनसी सिचुएशन मा तमें होस्पिटल नी मुलाकात लो ए जरूरी छे पन इमर्जनसी नी सिचुएशन नथी तो तमें 100% घरेज रो बनी शके एट इतला समय दर्मियान अमें तमने टेलीफोनिक कंसल्टेशन अने फोन माज माहिती आपवानू अने तमारी दवाओ फोन माज समझावी शक्ये एवी अमें अमारा बनता प्रयातनों करी रहया छिए अने जेना थी आपड़े तमारू अने बीजा बधानू पन एक्स्पोजर घटाडी शक्ये स्पेसिफेकले आवी सिचुएशन मां जारे बाहर नी कड़ू एखुब अज रिस्की छे त्यारे एखुब जरूरी छे कि आपड़े घरमा रहिए अने जरूरियात ना होई त्यां सुधी अवोईड करिए अगर जरूरियात होई तो होस्पिटल ने स्थाइ सोनोग्राफी नुँ प्रेग्नेंसी दर्मी यान महत्व अने कोरोना वाइरस नी आ लोगडाउन सिच्वेशन मा आपड़े केवी रिते अननेसेसरी डॉक्टर विजिट अवोईड करी शक्ये एना माटेनी बात आना रिगार्डिंग तमने कोई पन क्वैरी होई तो तमने स्क्रीन पर बतावेला नंबर पर पन फून करीने आगल पूछी शको छो त्रीजो प्रेग्नेंसी दर्मियान के डिलिवरी दर्मियान एना बालक माँ ट्रांस्मीशन प्रोबेबल छे एना कोई कंफर्म केसिस के एविडन्स मल्या नथी पन प्रोबेबलिटी छे के इन्फेक्शन लागी शके एकला माटे प्रेग्नेंसी दर्मियान आपडे ध्यान राखू जोईए अगर तमने कईपन डाउट लागे के मनें इन्फेक्शन ना साइन्स अने सिंप्टम्स छे तो तमारे तमारी जातने सौथी पहला आइसोलेट करवानी जरूरियात छे डिलिवरी दर्मियान पन जरूर पड़े तो डिलिवरी पची बालक ने पन आइसोलेशन मा मुगवानी जरूरियात पड़ी शके छे पन ए बधीज वस्तु तमारा पीडियाट्रिशन और अबस्रेटिशन नकी करे ए प्रमाने करवानी जरूरियात होई छे जो तमने कोरोना वाइरुस नों इन्फेक्शन होई तो प्रेगनेंसी दर्मियान बालक ना डेवलपमेंट पर एनी कोई असर जणाई नथी प्रेगनेंसी दर्मियान अगर कोरोना वाइरुस नों इन्फेक्शन थाई तो एना लिधे मिस्केरेजना के बीजी कोई तकलीफ थावाना चांसिस वधारे थाई छे एवू कोई ज़ केसिस के एविडेंस मल्या नथी मिस्केरेजना चांसिस वधारे होई एवू होतु नथी त्री जोस क्वेस्चन ए आवेज है के हूँ प्रेगनेंट चू अने मारे कोरोना वाइरस ना इन्फेक्शन थी बचवा माटे सू करवू जो ये सउथी इंपोर्टन्ट वस्तु तमें आई इन्फेक्शन थी बचवा आने इनू संक्रमन रोकवा माटे जे करीशो को छो ए गवर्मेंट ना गाइडलाइन्स ने फॉलो करो 100% गवर्मेंट ना गाइडलाइन्स फॉलो करवा जरूरी छे अननेसेसरी बाहर निकड़वू अवोइड करो अने पोता नू अने पोता ना परिवार जोनों ध्यान राखो एक एवो पन क्वेस्टिन छे के जो मने प्रेगनेंसी छे अने फर्स्ट ट्राइमेस्टर छे मारे तो मारे सू करवानी जरूर छे फर्स्ट ट्राइमेस्टर में तमने पहला पन समझावियो के 12 विक सुधी नी प्रेगनेसी फर्स्ट ट्राइमेस्टर में आम मेजोरिटी हॉस्पिटल विजट करवानी जरूरियात नथी पड़ती जो तमारी एक स्कैन थई गई छे अल्रेडी खबर अच्छे के प्रेगनेस अने बाळक व्यवस्थित छे तो तमारे घर माज रहू जो ये अने डॉक्टर ने फोन द्वारा कॉंटेक करी ने तमारी अपोइमेंट रिशेडियूल करी शको छो अने अतियारे तमारी तमने जो कोई इमर्जनसी सिचुएशन ना होई तो तमे तमारी जे पन रूटीन जे दवाओ चालती होई एज चालू राखी शको छो अने इन केस ओफ इमर्जनसी तम्हें डॉक्टर ने कॉंटेक करी शको छो एक बीजो पने सवाल आवे छे के आ कोरोना वाईरस नी पैंडेमिक सिचुएशन जी अतियारे चाली रही छे एमारे प्रेग्नेंसी प्लान कर जर्वी के नहीं एह हम्मेशा तमारों पर्सनल चोईस मवी शई छे पॉन प्रेग्नेंसी प्लानिंग दरम यान अने प्रेग्नेंसी रही गया पछी पन डॉक्टरों नी के तमारे हेल्थ केर वर्करों नों कॉंटेक मा आवानी जरूरियाद पड़ती होई छे एकला माटे अन्नेसेसरी कॉंटेक अटकावा माटे एस डॉक्टर अमारी सलाह ए रहसे के आ एक कोई इमर्जनसी सिचुएशन ना थी अने तमे आ बधू एक वार रूटीन अने नॉर्मलाइज था येना पछी पन प्रेग्नेंसी प्लान करी शोको छो मैं तमने जे पन मार्क दर्शन आपियू अने गाईडनस आपियू ए मने आशा छे के तमने उप्योगी निवडे आना सीवाई तमने कोई पन जातनी क्वेरी के क्वेस्चन होई तो तमे जरूर स्क्रीन पर बतावेला नंबर पर फोन करीने पूछी शको छो स्पेसिफिकली मारी एवा बहनों माटे नी सला छे अमारे सने होस्पीटल मा एवा पन घणा बदा IVF थी प्रेगनेंसी रहेली एवा पन घणा बदा फीमेल छे के जे ओ आमदावाद नी बखार रहे छे बखार गामना लोको छे तो एमने तो मारी एज सला छे के तमें अतियारे तो होस्पीटल पर आवानी हमना इमर्जनसी ना होए तियां सुधी होस्पीटल नी विजिट करवानी जरूरियात न थी तमारी अपोइमेंट तमें फोन द्वारा रिशेडूल करी शको छो अने इन केस ओफ तमने अतियारे पन कोई पन जातनी इमर्जनसी जणाई तो तमारा नजीक ना डॉक्टर ने तमें बतावी शको छो अने तियां नजीक ना डॉक्टर नी सला लो ए वधारे जरूरी छे अहीं सुधी आवानू वधारे रिस्की छे एटला माटे एक एवो वेस्टर पन छे के ब्रेस्ट फीडिंग करा ही शकाई के नहीं जो मने कॉरोना वाईरुस नुँः इन्फệcक्शन चेयांने डिलिवरी तो वह पनॉरा बालक ने कॉरोना वाईरुस नुः इन्फेक्शन लागी हो Chiefnos अगर बालक आइसोलेशन माँ छे तो पन तमें ब्रेस्ट फेडिंग ना कराओ के कराओ ए तमारे तमारा पीडियाट्रिशन ना डिसीजन पर छोड़ू जोई है के तमारे ब्रेस्ट फेडिंग करावी शकाई के नहीं कराण के इंफेक्शन ना लागे एनी पन आपड़े इटली ज तके दारे राखवी पड़े छे तो अगर जो तमारे बालक आइसोलेशन माँ छे तो तमें बालक ने एकस्प्रेस्ट मिल्क के टॉप मिल्क आपी शको छो जांसुदी आइसोलेशन नो पीड़ेट चाली रहे हो पूरावा मल्या नथी अने एवू थतू होतू नथी आ साथेज हूं आजनू आ चर्चा अने चर्चा अहींच पूरी करव छू अने मने एवी आशा चाहिके तमने आपड़ा कन्वर्सेशन थी फाइदो थाई तमने आ मारक दर्शन उप्योगी निवडे तमें तमें तमा आशा करू छू हेल्दी रहो तमारा घरमा रहेला वरुद्धो नू प्रेगनेंट बहनों नू तमें वधारे ध्यान राखो अने गवर्मेंट नी जेतली पन अतियारे गाइडलाइन्स छे एनू पालन करो अने बधाने सपोर्ट करो अपड़े बधाय साथे मड़ी ने आ स तो आसा थे चुम वीदाई लगचु थेंक्यु तो आसा थे चुम वीदाई लगचु थेंक्यु